आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया गया है कोलेनकाइमेटस ऊतक पाए जाते हैं। तो दोस्तों हमें बताना है कि कोलेनकाइमेटस ऊतक जो होते हैं यह किसमें पाए जाते हैं। तो दोस्तों जो कोलेनकाइमा, ठीक है, क्या होता है, कोलेनकाइमा ऊतक होता है, यह एक सरल स्थायी, ठीक है, क्या होता है, सरल स्थायी ऊतक होता है, ठीक है। और जो कोलेनकाइमा ऊतक होता है इसकी कोशिका भित्ति पर, ठीक है, कोलेनकाइमा ऊतक की जो कोशिका भित्ति होती है इस पर पेक्टिन का क्या होता है, स्थूलन होता है, ठीक है। और इसी कारण यह कैसा होता है, एक यांत्रिक ऊतक होता है और साथ ही यह जीवित भी होता है। और यह इसके कारण पेक्टिन की उपस्थिति के कारण इसमें क्या होता है, लचीलेपन का गुण होता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात करें विकल्पों की तो पहला है आरोही पौधों में, दूसरा है जलीय पौधों में, तीसरा है काष्ठीय आरोही पौधों में और चौथा और आखिरी विकल्प है शाकीय आरोही पौधों में, ठीक है। तो दोस्तों पहला विकल्प जो है आरोही पौधों में, यानी कि जो झाड़ियां होती है, ठीक है, उनमें, तो दोस्तों इनमें क्या पाया जाता है, कोलेनकाइमेटस ऊतक पाया जाता है जो कि उन्हें यांत्रिक सहायता प्रदान करता है। दूसरा है जलीय पौधों में, तो दोस्तों जो जलीय पौधे होते हैं, ठीक है, इनमें क्या पाया जाता है, वायुतक पाया जाता है, जिसे एरेनकाइमा भी कहते हैं, जो कि एक प्रकार का क्या होता है, मृदुतक होता है। यह उन्हें तैरने के लिए सहायता करता है। काष्ठीय आरोही पौधों में, तो दोस्तों जो काष्ठीय आरोही पौधे होते हैं इनमें स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है, क्या होता है, ऊतक पाया जाता है, जो कि एक सरल स्थायी ऊतक है और यह मृत ऊतक होता है। और चौथा और आखिरी विकल्प है शाकीय आरोही पौधों में। तो दोस्तों शाकीय आरोही जो होते हैं यह एक बीजपत्री होते हैं, जबकि जो शाकीय द्विबीजपत्री होते हैं इनमें कोलेनकाइमेटस होता है ऊतक। तो यहाँ पर यह विकल्प भी गलत हो जाएगा। हमारे प्रश्न का सही उत्तर है पहला विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।